इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम किस तरीके से दो या दो से ज़्यादा स्ट्रिंग को ज्वाइन कर सकते हैं और एक ही स्ट्रिंग में शो करवा सकते हैं। तो इसके लिए आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक टेबल अवेलेबल है। तो इसमें जो फर्स्ट जो मेरे पास कॉलम है उसमें मेरे पास फर्स्ट नेम है और जो सेकंड कॉलम है उसमें मेरे पास लास्ट नेम्स है, ठीक है। और मैं ये चाहता हूँ कि मेरे पास जो थर्ड कॉलम है उसमें ये एक फुल नेम मेरे पास शो हो जाए। तो फुल नेम में मैं first column and then second column को ज्वाइन करूँगा और इसके लिए मैं फार्मूला लिखता हूँ। फार्मूला लिखने के लिए मैं सबसे पहले एक सेल को सिलेक्ट करता हूँ जो कि मेरे पास फुल नेम के कॉलम में है। तो इसके लिए ये मेरा सेल जो बनेगा वो D column and third row बनेगा। तो ये डी थ्री, इसके ऊपर मैंने क्लिक किया, इज इक्वल टू का साइन लिखा और उसके बाद मैं लिखूँगा C O N C A T concat और उसके बाद ब्रैकेट्स को स्टार्ट करूँगा। अब मेरे सबसे पहले टेक्स्ट वन को सिलेक्ट करना है, देन मैं कॉमा लिखूँगा और उसके बाद टेक्स्ट टू को सिलेक्ट करूँगा, ठीक है, जो कि मेरे पास लास्ट नेम है। उसके बाद मैं ब्रैकेट्स को क्लोज़ कर दूँगा। जैसे ही मैं क्लोज़ करूँगा अब आप देख सकते हैं, और उसके बाद इंटर करूँगा तो हमारे पास फर्स्ट और लास्ट नेम जो है वो आ चुका है, फुल नेम। अब इसमें एक इशू ये है कि हमारे पास ये दोनों ज्वाइन है और अगर मैं इसमें चाहता हूँ कि दरमियान में मेरे पास स्पेस भी आ जाए जो कि इस टाइम पे नहीं है, तो वो मैं कैसे ला सकता हूँ। तो इसके लिए आप सबसे पहले लिखें is equal to C O N C A T concat, brackets को स्टार्ट किया, उसके बाद सबसे पहले टेक्स्ट वन को सिलेक्ट किया जो कि मेरे पास फर्स्ट नेम है, कॉमा लिखा, डबल कोटेशंस लिखी, डबल कोटेशंस स्टार्ट की एंड देन स्पेस और उसके बाद डबल कोटेशन किया और इसके बाद मैंने दोबारा से कॉमा लिखा और उसके बाद सबसे जो लास्ट नेम है उसको सिलेक्ट किया एंड देन ब्रैकेट्स को क्लोज कर दिया। और जैसे मैं एंटर करूँगा आप देख सकते हैं कि इस बार मेरे पास दोनों जो स्ट्रिंग के दरमियान में स्पेस ऐड हो चुकी है। तो इसी को आप अगर कंप्लीट जितने भी आपके पास डाटा है उस पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सबसे इसके बॉटम कॉर्नर पे आएँ और उसके बाद आप इसको सिलेक्ट करें और इसको ड्रैग करते जाएं। तो जैसे ही आपने ड्रैग किया आपके पास जितने भी नेम्स थे वो फुल नेम में कन्वर्ट होकर आ चुके हैं। तो इस तरीके से आपके पास अगर मल्टीपल कॉलम्स भी हैं उस पर भी आप सेम टू सेम इसी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं।